नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं अरविंद शर्मा MGCI परिवार की तरफ से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आप सभी को दशहरे के पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। दोस्तों, पीएटी के फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं, तो फॉर्म भरते समय हमसे कई बार गलती हो जाती है, हम सब्जेक्ट गलत चुन लेते हैं या सेंटर गलत तरीके से चुन लेते हैं। तो आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है, वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहना है। मैं आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं कि पीएटी के फॉर्म हमको किस तरह से भरने हैं। तो दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि फॉर्म भरने की तिथि क्या है। तो 12 अक्टूबर से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं और अंतिम तिथि है 26/10 तक। तो अभी काफ़ी समय है, घबराना नहीं है। इसके बाद अगर फॉर्म में कोई करेक्शन आता है तो संशोधन कब करवा सकते हैं, तो 12 तारीख से ही संशोधन स्टार्ट हो गया है, जो 31 अक्टूबर तक आप करवा सकते हैं। इसमें आप देखेंगे फीस कितनी है फॉर्म की, परीक्षा शुल्क क्या है। तो अनारक्षित जो जनरल कैटेगरी के हैं उनके लिए 500 है। इसके अलावा आपकी कोई भी कैटेगरी हो, अनरिजर्व को छोड़कर बाकी सबके लिए, निःशक्त जन हो, ओबीसी हो, एसटी हो, एससी हो, सभी के लिए ढाई सौ रुपये का शुल्क है। फिर अगर हम कियोस्क के माध्यम से एमपी ऑनलाइन पे जाकर फॉर्म भरते हैं तो हमें साठ रुपये का पोर्टल शुल्क देना पड़ेगा। इसके अलावा अगर अतिरिक्त रजिस्टर्ड सिटीजन यूजर के माध्यम से लॉगिन करते हैं तो इसके लिए आपको बीस रुपये का शुल्क और देना पड़ेगा। परीक्षा की तारीख आपको मालूम ही है, <clears throat> पाँच से सात दिसंबर के बीच में आपकी परीक्षाएं होने वाली हैं। दो शिफ्ट में परीक्षा होगी, ये जानकारी मैं आपको पहले भी दे चुका हूं। इसमें हमारे को एक खास बात ध्यान रखना है कि अगर हमारा मॉर्निंग शिफ्ट में पेपर होता है तो इसके लिए रिपोर्टिंग टाइम है सात से आठ बजे। आठ बजे के बाद अगर आप जाते हो, रिपोर्टिंग टाइम के बाद जाते हो, तो आपको एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। ऐसे ही दोपहर में अगर रहता है तो बारह से एक बजे के बीच में आपका रिपोर्टिंग टाइम है। इस टाइम को विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। इसमें हम देख रहे हैं क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला आपका आधार पंजीयन अनिवार्य है, बिना आधार कार्ड के आप परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। इसके अलावा हमें फोटो पहचान पत्र देना है, फोटो आईडी प्रूफ। तो अगर आधार कार्ड दिया है तो आप जान, जानते ही हो कि आधार कार्ड ही हमारा फोटो आईडी प्रूफ हो जाएगा, ये आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए। बाकी के बारे में आप जानते ही हो कि कौन-कौन से फोटो आईडी प्रूफ लगते हैं। इसके अलावा हमारे को एक बात ध्यान रखना है कि रिपोर्टिंग के समय पर परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति है, ये मैं आपको बता चुका हूं। परीक्षा केंद्र पर आप जैसे ही जाएंगे तो सबसे पहले आपका बायोमेट्रिक सत्यापन होगा, तो इस बात का भी ध्यान रखें कि आपका आधार कार्ड भी सत्यापित होना चाहिए और आपका बायोमेट्रिक भी दिखाई देना चाहिए। इसके अलावा हम लोग जो ऑनलाइन आवेदन पत्र क्रमांक आपका रहेगा फॉर्म भरने के बाद, उसी से आप ऑनलाइन जो इसकी वेबसाइट है इससे आप अपना प्रवेश पत्र प्राप्त करेंगे और इस प्रवेश पत्र को इसके साथ में आपने जो ओरिजिनल फोटो आईडी प्रूफ लगाया है उसको, और इसके साथ काला बॉल पॉइंट पेन, याद रखना जेल पेन इंक पेन नहीं ले जाना है, काले रंग का बॉल पॉइंट पेन लेकर जाना है। एग्जामिनेशन हॉल में इतनी ही चीज़ें आपको लेकर जानी रहेगी। इसके बाद हम लोग बात करते हैं, अगर फॉर्म में कोई मिस्टेक है और हम संशोधन करवा रहे हैं, सुधार करवा रहे हैं, तो आपको याद रखना है प्रत्येक बार संशोधन के लिए आपका जो शुल्क लगेगा वो बीस रुपये है। इसके अलावा पोर्टल शुल्क लगेगा चालीस रुपये, मतलब साठ रुपये एक बार के करेक्शन का आपका शुल्क है। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं परीक्षा शहर। परीक्षा शहर बड़े ध्यान से हमारे को चुनना है। इसमें आपके पास नौ चॉइस है, भोपाल, Indore, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, सतना, सागर, रतलाम और मंदसौर। ये नौ परीक्षा केंद्र हैं, इनमें से हमारे को चुनना है। किस तरह से इसका चुनाव होगा आगे आपको वरीयता पूछेगा, वहां पर हम लोग इसकी बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, ये बड़ी समस्या है, स्टूडेंट काफ़ी परेशान है। तो आपको बता दूं कि हमें जो जो डॉक्यूमेंट मैं बता रहा हूं उसको स्कैन करके संलग्न करना है। फॉर्म भरते समय स्कैन करा के उसके साथ लगाना रहेगा। इसमें क्या-क्या चीज़ें रहेंगी, तो इसमें हम लोग कह रहे हैं कि कलर फोटो, सिग्नेचर, स्वयं की हस्तलिपि जो प्रारूप चौदह है अभी मैं आपको दिखाऊंगा, उसमें स्कैन करके संलग्न करना है। एक तो ये चीज हो गई। दूसरा, हमें जन्म तिथि के लिए हमारा जो बर्थ सर्टिफिकेट आठवीं की, दसवीं की, बारहवीं की अंक सूची, इनमें से कोई भी जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी है उसको स्कैन करके संलग्न करना है। इसके अलावा जनरल कैटेगरी अनरिजर्व को छोड़कर बाकी सभी को अपना जो जाति प्रमाण पत्र है उसे भी इसके साथ संलग्न करना है स्कैन करा के। तो ये सारे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट हैं जिनके बारे में आपको याद रखना है। फोटो में हमें ऐसा लगता है फोटो बहुत ही आसान है, लेकिन फोटो में भी कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसे पोलराइज्ड फोटो नहीं चलेगा, ये नहीं होना चाहिए, मतलब तुरंत में हम लोग अर्जेंट खिंचवाते हैं वो वाला फोटो नहीं चाहिए। फोटो सामने से खींचा होना चाहिए, दोनों कान स्पष्ट दिखाई देने चाहिए, पीछे व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए और नीचे जिस दिन फोटो खिंचाया है उस दिन की डेट लिखी होनी चाहिए। याद रखना, जिस अवस्था में आप परीक्षा में शामिल होने वाले हो उसी तरह का फोटो होना चाहिए। जैसे अगर आप क्लीन शेप एग्जाम में बैठने वाले हैं तो फोटो क्लीन शेप होना चाहिए। अगर आप चश्मा लगाते हैं तो फोटो में भी चश्मा लगा के फोटो खिंचवाना है, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। ये हमारे को ध्यान रखना है। अगर इसमें कोई गड़बड़ी हुई तो आपको परीक्षा में बैठने नहीं दिया जाएगा। और उसके साथ ही ये जो फोटो आप खिंचवा रहे हैं, काउंसलिंग तक पांच कम से कम फोटो आपको अपने पास सुरक्षित रखना है, क्योंकि काउंसलिंग में और एडमिशन के समय यही फोटो लगेगा जो आपने फॉर्म भरते समय लगाया है, याद रखना। और फोटो जिस दिन आप फोटो का फॉर्म भर रहे हैं उससे तीन माह से पुरानी फोटो नहीं होना चाहिए, याद रखना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम, तो हस्ताक्षर करते समय भी हमारे को ध्यान रखना है। फोटो के नीचे वाले बॉक्स में पूर्ण स्पष्ट रूप से हमारे को हस्ताक्षर करना है और अंग्रेजी के कैपिटल लेटर में हस्ताक्षर नहीं करना है। किसी भी तरह के हस्ताक्षर चलेंगे, बस इंग्लिश में कैपिटल लेटर नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना है। हस्तलिपि आपको उसमें अच्छे से लिखना है और फॉर्म के ऊपर ये स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए, हस्तलिपि, फोटो और सिग्नेचर। अगर ये नहीं रहेंगे तो आपको एग्जाम में बैठने नहीं देंगे। और ख़ास बात ये कि एग्जामिनेशन हॉल में आप एडमिट कार्ड में भी उसी तरह की हस्तलिपि लिखेंगे जो आपने फॉर्म भरते समय लिखी। देख लो, फोटो इस वाले बॉक्स के अंदर आपका होना चाहिए ये, इसके अलावा हस्ताक्षर यहाँ होना चाहिए। जैसे आपका नाम है मान लो राम, तो आप इस तरह से राम लिख सकते हो, इस तरह से राम लिख सकते हो, या आप कुछ भी ऐसा कर सकते हो। लेकिन एक बात याद रखना, आप किसी भी हालत में इस तरह से राम नहीं लिखेंगे। अगर ऐसा लिखा तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। पहले कई बच्चों का पिछले वर्षों में हो चुका है, ये ध्यान रखेंगे। इसके बाद ये बाहर भी नहीं जाना चाहिए इस तरह से, ये बॉक्स के अंदर ही होना चाहिए, याद रखना, क्योंकि इसके बाहर का स्कैन नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। ये सारी बात होने के बाद हमें यहाँ पर जो लिखा हुआ है स्व घोषणा, डिक्लेरेशन, कि मैं घोषणा करता हूं कि मैंने सारी जानकारी सही भरी है, उसी को अपने हस्ताक्षर में, सॉरी अपनी राइटिंग में यहाँ पर अच्छे से लिखना है ये, और ये स्कैन होकर आपके फॉर्म के साथ अटैच होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो कियोस्क के माध्यम से फॉर्म भरना है। मेरा आपसे एक निवेदन है विशेष रूप से कि आवेदन भरने के वो दो ऑप्शन देते हैं, आप खुद भी भर सकते हो अपने कंप्यूटर से, लैपटॉप से, लेकिन आपसे मैं निवेदन करूंगा कि कियोस्क के माध्यम से ही भरें, क्योंकि हमारे द्वारा गलती की संभावना ज़्यादा हो सकती है। कियोस्क के माध्यम से भरेंगे, याद रखना आप। और इसके लिए हमें क्या करना है वो मैं आपको बता चुका हूँ, क्या-क्या चीज़ें स्कैन करवाना है, पूरी जानकारी ध्यान से भरेंगे। एक बार फॉर्म को आप पहले देख लेंगे, जब आप संतुष्ट हो जाएं, सारी जानकारी सही हो, तभी आपको पोर्टल शुल्क का भुगतान करना है, उसके लिए सहमति देना है। जानकारी अच्छे से देख लेना, क्योंकि कई बार वो गलत इन्फॉर्मेशन भर देते हैं, आपकी स्पेलिंग गलत हो जाती है, सरनेम छोड़ दिया या सरनेम कुछ और आ गया, डेट ऑफ बर्थ गलत हो गई, तो ये सारी बात आपको खास तौर से ध्यान रखना है। चलिए अब उसमें जाने का तरीका, कियोस्क के माध्यम से अगर आप जाएंगे, व्यापम की वेबसाइट पर आपको जाना है। अंदर जैसे ही आप जाएंगे उसमें उपलब्ध सेवाएं आएंगी। उपलब्ध सेवाओं में हमारे को यहाँ पर देखना है कि सबसे पहले आपकी प्रोफाइल बनेगी, है ना। प्रोफाइल आपकी सबसे पहले बनेगी, इस बात को ध्यान रखना है। अगर प्रोफाइल हमारी पहले से बनी है तो उसमें केवल फोटो अपडेट कराना है और आप फॉर्म भर सकते हैं। केवल फोटो अपडेट कराना है और राइटिंग का ध्यान रखना, वैसी ही राइटिंग अगर है तो आप उसी प्रोफाइल से अपना फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जो एकदम नए स्टूडेंट हैं उनकी फिर से प्रोफाइल बनेगी। अब प्रोफाइल कहाँ बनाना है उसको ध्यान रखना। अब हमारे को यहाँ पर चौथे नंबर का ऑप्शन है प्री एग्रीकल्चर टेस्ट, ये चुनना है। इसमें आप देखेंगे यहाँ फॉर्म आरंभ करना और अंतिम तिथि लिखी है। इसके आगे जब आप यहाँ जाएंगे, ये ग्रीन कलर का आपको एक राइट निशान दिखाई दे रहा है, इसको जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये इस तरह का एक फॉर्म खुलेगा, है ना। इसमें हमारे को क्या करना है, यहाँ पर डन करना है, घोषणा करना है, क्योंकि आपकी प्रोफाइल पहले बन जाएगी। मैं अभी बताऊंगा आपको कि प्रोफाइल में किस तरह से चीज़ें भरना है। फिर हम इसको आगे बढ़ाएंगे। आगे बढ़ा दिया, आपके सामने ये खुलेगा। अब ये प्रोफाइल पहले से बनी हुई थी, है ना, इसलिए इसके अंदर आपको ये फोटो, नाम, सब चीज़ें दिख रही है। लेकिन जो नए स्टूडेंट हैं उनको सारी जानकारी अपनी यहाँ पर देना पड़ेगी। सारी चीज़ें आप यहाँ पर भरते चले जाएंगे। ध्यान से देखना है अपने को, जन्मतिथि, अपना नाम, माता का नाम, पिता का नाम, सारी बातें बड़े ध्यान से लिखेंगे। श्रेणी, शैक्षणिक योग्यता, सारी बातें आप अच्छे से देखकर भरते चले जाएंगे। फिर हम लोग आगे चलते हैं। दिव्यांग अगर कोई है तो उसे अपनी दिव्यांगता का विवरण यहाँ पर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप अपना एड्रेस डाल देंगे, है ना। एड्रेस आप अच्छे से यहाँ पर लिखेंगे पूरी तरह से। इसके बाद यहाँ पर एक बड़ी खास चीज है, आवेदक के शरीर का स्थायी चिन्ह। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये भी कंपलसरी है, आपको प्रोफाइल में ये लिखना पड़ेगा। जैसे यहाँ लिखा है मोल ऑन राइट चीक, है ना, इसी तरह से आपके शरीर पे जो भी निशान है वो देना है। इसके अलावा आपको मोबाइल नंबर ऐसा देना है जो काउंसलिंग तक चालू रहे, क्योंकि सारी जानकारी मोबाइल पर आने वाली है। ईमेल आईडी भी आपको बिल्कुल सही से देना है और इसका ईमेल आईडी और इसका पासवर्ड हमारे को हमारे पास संभाल कर रखना है। फिर आपकी ये लिपि स्कैन होकर यहाँ पर अपलोड हो जाएगी, ये आप देख लेंगे। फिर हमारे को यहाँ पर नीचे कुछ जानकारी मांग रहा है, वो फिर से नाम मांग रहा है मार्कशीट के हिसाब से, और हमारा सरनेम मांग रहा है, पिता का नाम, जन्मतिथि मांग रहा है। जैसे ही आप इसको डालोगे आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये आपका फॉर्म जब ओपन होगा तो अब आपके प्रोफाइल में से वो बहुत सारी जानकारी पहले से ही ले लेगा। याद रखना कि प्रोफाइल का पासवर्ड और प्रोफाइल आईडी भी हमारे को कहीं पे नोट करके रखना है, क्योंकि अगली बार कभी आप कोई फॉर्म व्यापम का भरोगे तो वही प्रोफाइल आपकी काम आएगी। तो वहां से ये जानकारी उठा लेगा। अब इसमें कुछ जानकारी हमारे को भरना पड़ेगी, जैसे हमारे शरीर का स्थायी चिन्ह यहाँ पर देख लेना, अगर उसमें आपने प्रोफाइल में डाला है तो वो यहाँ ले लेगा और उसमें नहीं डाला हुआ है तो आपको ध्यान से यहाँ पर उसको भरना पड़ेगा। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ाता हूं मैं। तो आगे यहाँ पर एक और चीज आई, वर्ग या क्लास। ये वर्ग या क्लास में भी कई बार स्टूडेंट गड़बड़ी करते हैं। यहाँ पर ध्यान क्या रखना है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है अगर आपके दादाजी थे अगर, तो आप लिख सकते हो। सैनिक मतलब जो अभी प्रेजेंट में है वो लोग लिखेंगे। कृषक, याद रखना कृषक का अगर प्रमाण पत्र है तो ही इसे टिक करना है, और अगर नहीं है तो फिर आपको बिना वर्ग यहां पर लिखना है। इस बात को आप बड़े ध्यान से समझेंगे। इसके बाद दिव्यांगता का, डिसेबिलिटी का क्या प्रकार है, वो सारी बातें यहाँ पर दी हुई है। जो लोग हों वो इसको ध्यान से समझ के भरें। इसके बाद यहाँ पर बाकी सारी जानकारी आपको पढ़ते जाना है और पढ़ने के साथ साथ उसमें आंसर देना है। जो इंपॉर्टेंट चीज है मैं आपको वो खास तौर से बताऊंगा। अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आई है, विषय विकल्प, सब्जेक्ट का जो ऑप्शन है इसको बड़े ध्यान से भरना है, क्योंकि कई बार आप फॉर्म भरने जाते हो और जो एमपी ऑनलाइन वाले होते हैं वो आपसे पूछते हैं कि आपका ट्वेल्थ में सब्जेक्ट क्या था, और उस सब्जेक्ट के हिसाब से वो यहाँ पर आपका एग्जाम का सब्जेक्ट भर देंगे। लेकिन आपको बड़े ध्यान से समझना है, अगर आप पीसीएम से तैयारी कर रहे हैं तो आपको पहला वाला ऑप्शन ए चुनना है, ये पीसीएम के लिए है। अगर आप पीसीबी से तैयारी कर रहे हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, तो आपको यहां पर क्या चुनना है, बी वाला ऑप्शन चुनना है। अगर आप एग्रीकल्चर में एजी वन टू थ्री से तैयारी कर रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप है जिससे ज्यादातर स्टूडेंट तैयारी करते हैं, उनको चुनना है सी, ये याद रखना। इसके अलावा इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री एग्रीकल्चर ये ऑप्शन भी आता है, और इसमें एक आता है एबीसी एग्रीकल्चर बायोलॉजी केमिस्ट्री। बड़े ध्यान से समझना, ये तीनों ही एग्रीकल्चर के ग्रुप हैं, लेकिन इसमें से अगर एजी वन टू थ्री से तैयारी की है तो सी आएगा, और कई छात्रों ने A B C agriculture biology chemistry जो आईसीआर की तैयारी करते हैं तो आईसीआर वालों को यहां पर चुनना रहेगा ई। ये बात ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने बिल्कुल क्लियर बता दिया। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसमें बच्चे अक्सर कंफ्यूज रहते हैं, क्या आप पेमेंट सीट पर प्रवेश के इच्छुक हैं? तो इसमें हमारे को, अगर आपको पेमेंट सीट पर नहीं भी लेना हो लेकिन यहाँ पर आप हाँ लिखें, ऐसी मेरी आपको व्यक्तिगत सलाह है, क्योंकि एग्जाम के बाद अगर आपने यहाँ नहीं लिख दिया तो आपको पेमेंट सीट अलॉट ही नहीं होगी। और अगर आपने हाँ लिखा है, बाद में आपका मन हो जाए, अभी नहीं है लेकिन बाद में आप सोचो कि चलो पेमेंट पे ले लेते हैं, तो इसमें हाँ लिख देना। जो नहीं लिखेगा उसको पेमेंट सीट के लिए काउंसलिंग में नहीं बुलाया जाएगा। इसके बाद परीक्षा शहर, यहाँ पर हमें परीक्षा शहर की वरीयता देना है। प्राथमिकता क्रमांक एक, दो, तीन और चार, चार हमारे को परीक्षा केंद्र यहाँ पर डालना है। सबसे पहले जो लेना चाहते हैं आप उसको फर्स्ट में डाल देना, उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड और उसके बाद फोर्थ। मैंने आपको स्टार्टिंग में नौ सेंटर बताए थे, उनमें से डालना है कोई भी चार, ठीक है। इसके बाद हमारे को यहाँ घोषणा आ जाएगी, हम इसको ओके कर देंगे, ओके करके हम लोग आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। अब आपको ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं कि फॉर्म में सारी जानकारी देखकर ही आपको शुल्क भुगतान देना है और आपके फॉर्म पर भी लिखा हुआ होना चाहिए कि भुगतान हो चुका है, ठीक है। और उसे आप संभाल कर रखेंगे क्योंकि ऑनलाइन आवेदन के हिसाब से ही आपके क्या निकलेंगे, आपके एडमिट कार्ड निकलेंगे, उसके हिसाब से ही आपको रिजल्ट का पता चलेगा। समझ में आ गई बात? ये वाली जानकारी के बाद फिर मैं आगे आता हूं कि ऑनलाइन आवेदन पत्र में आधार कार्ड क्रमांक ये आपको अनिवार्य रूप से अंकित करना है, जरूरी रूप से ही आपको इसको डालना पड़ेगा। इसके अलावा अभ्यर्थी का बायोमेट्रिक सत्यापन किया जाएगा, कहां पर? पूर्व रजिस्ट्रेशन डेस्क पर। मतलब आप जब एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे वहां पर पहले बायोमेट्रिक होगा फिर जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आगे हम लोग चलते हैं ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की व्यवस्था। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र एमपी ऑनलाइन की website W W W dot M P online dot G O V dot in के माध्यम से भरा जाएगा, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं कि आप कियोस्क के माध्यम से ही भरेंगे तो बेहतर होगा, ठीक है। इसके बाद यहां पर दो ऑप्शन दिए हैं, स्टार्टिंग में ही बता चुका हूं, इंटरनेट कैफे कियोस्क द्वारा, एक स्वयं के कंप्यूटर द्वारा। तो मैं आपसे बार बार निवेदन कर रहा हूं कि आप कियोस्क के माध्यम से भरें तो गलती की संभावनाएं कम हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद अगर संशोधन करवाना है तो निर्धारित तिथि के अंदर ही आपको संशोधन करवाना है और ये कियोस्क के माध्यम से ही संशोधन होगा, ये बात आपको ध्यान रखना है। वहां जाकर आप संशोधन करवा सकते हैं। संशोधन करवाते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, ध्यान से सुनना। नाम में, पिता माता के नाम में, मोबाइल नंबर में, ईमेल आईडी में करेक्शन नहीं होगा।
तो ये स्पष्ट जानकारी आपको सबसे पहले बड़े ध्यान से भरना है। हाँ, हस्ताक्षर गलत है, आपने सब्जेक्ट गलत चुन लिया है, इसके अलावा अगर आपकी जो लिपि है वो चेंज करना चाहते हो, फोटो बदलना चाहते हो, इसमें करेक्शन हो जाएगा, लेकिन नाम, माता पिता का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी में करेक्शन नहीं होगा। तो बड़े ध्यान से ये जानकारी आपको वहां पर भरना है, ठीक है। इसके बाद आप सारी जो जानकारी है उसमें हमारे को ध्यान देना है। एग्जाम हो जाएगी, इसके बाद रिजल्ट आ जाएगा। काउंसलिंग में अगर आप सिलेक्ट हो गए तो आपको पंद्रह दिन अगर आप अनुपस्थित रहेंगे, वहाँ नहीं पहुँचते हैं, है ना, आप एडमिशन के लिए, तो आपकी सीट किसी और को अलाट कर दी जाएगी। ये खैर बड़े बात की जानकारी है। थोड़ा सा शुल्क का विवरण है। प्रति सेमेस्टर, एक सेमेस्टर में आरवीएस के वीवी ग्वालियर में उद्यानिकी और कृषि के लिए, जे एन के वीवी जबलपुर में उद्यानिकी, कृषि और कृषि अभियांत्रिकी के लिए अगर हम लोग देखें तो बाईस हजार सात सौ आठ रुपये ये आर वी एस के वीवी में एक सेमेस्टर की है, चाहे एग्रीकल्चर लो चाहे हॉर्टिकल्चर लो। जे एन के वीवी में बाईस हजार छः सौ नब्बे एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और हॉर्टिकल्चर के लिए है, और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए कितना शुल्क है यहाँ पर, तो तीस हजार दो सौ पचास रुपये का शुल्क है एक सेमेस्टर का। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से पीएटी के फार्म भरने संबंधी मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दी है, है ना। मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे से फॉर्म भरेंगे, एग्जाम में बहुत अच्छे से आप शामिल होंगे। उसके लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं मैं एडवांस में ही दे रहा हूं। कोई समस्या अगर आए तो आप हमारे ऑफिस में कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।